तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Android Mobile में एक developer option होता है जिसके साथ आपको कुछ ऐसे Hidden Feature या Secret Features मिलते हैं, इसको इनेबल कैसे करते हैं और क्या-क्या ये फीचर्स होते हैं, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो दोस्तों मैं जो जिस मोबाइल पे मैं बताने वाला हूँ वो है मेरा Samsung A30 है, जिसके अंदर मैं आपको developer options के कुछ ऐसे फीचर्स या Hidden Features बताने वाला हूँ। तो ये मत सोचिए कि ये सिर्फ सैमसंग के डिवाइसेस में होता है या सैमसंग के सिर्फ A30s में, ये सैमसंग के अलावा हर मोबाइल में होता है। बस ये है कि थोड़ा जो क्या बोलते हैं फीचर्स होते हैं थोड़े ऊपर नीचे हो सकते हैं, बाकी फीचर्स सब में ये मिलेंगे दोस्तों। तो इस फीचर्स को इनेबल कैसे करते हैं, इनेबल कैसे करते हैं developer options को, और उसमें कैसे कैसे फीचर्स हैं और उसको कैसे कैसे यूज़ करते हैं, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो आगे चलते हैं दोस्तों, वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा देखिए, जिससे आप एक भी कोई फीचर्स को या Hidden Features को मिस नहीं कर पाएंगे। तो आगे चलते हैं दोस्तों, मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इस चीज़ को इनेबल करने के लिए आपको पहले तो इनेबल करना होगा developer option को। उसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल की जाना हो सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे जाना है अबाउट फ़ोन में। अबाउट में फ़ोन में जाने के बाद आपको जाना है सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में। यहाँ पर आपको मिलेगा बिल्ड इन नंबर करके, आप देख रहे हैं यहाँ मिल रहा है। आपको यहाँ प्रेस करना है सेवन टाइम। अभी देख रहे हो नीचे दिख भी रहा होगा आपको, you have got you are now. ये फिर इसके बाद आपसे मांगेगा पासवर्ड, जो कि आपका मोबाइल का पासवर्ड पे आप तो पासवर्ड डाल दीजिए। तो उसके बाद क्या होगा, ये आपका developer option enable हो जाएगा। तो मैंने पासवर्ड डाल दिया और developer option enable हो चुका है। Developer option enable होने के बाद आप देखेंगे बाहर की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ ऑप्शन मिल रहा है developer option का। आपको इसमें करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ सबसे ऊपर ऐसा इंटरफेस दिख रहा होगा। सबसे पहला आपको जो दिख रहा है स्टे अवे, ये सबसे पहला जो फीचर आपको दिख रहा है स्टे अवे। आप जैसे ही इसको इनेबल करेंगे तो उसका इनेबल करने का फ़ायदा क्या होगा, इसके इनेबल करने से क्या होगा, जब भी आपको मोबाइल चार्ज पे लगाएंगे आप, आप देखिएगा यहाँ पर थोड़ा ब्लर हो रहा है, तो आप देख सकते हैं ये ब्लर हट गया है। तो आप देखिए नीचे लिखा क्या हुआ है, screen will never sleep while charging, while charging. अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल कर देंगे तो जब भी आप मोबाइल चार्ज पे लगाएंगे तो आपका मोबाइल की जो स्क्रीन है कभी ऑफ नहीं होगी, जब तक चलती रहेगी। मान लो आपने अगर लॉक करके मोबाइल चार्ज पे लगाया है तो ज़रूर ऑफ ही रहेगा। अगर आपने कुछ मोबाइल पे अगर मान लो ऐसे करके आपने वहाँ पर चार्ज पे लगाया कुछ ओपन करके, तो वो ओपन का ओपन ही रहेगा, क्लोज नहीं होगा, विंडो लॉक नहीं होगी। ये इसलिए काम आता है, मान लो कोई आपकी कोई फ़ोटोज़ देख रहे हैं या फिर आप कुछ मैसेज पढ़ रहे हैं या कुछ और कुछ बुक बुक्स पढ़ रहे हैं, आप इसके अंदर मोबाइल में कुछ देख रहे हैं, फ़ोटोज़ क्लिक है या कुछ लिखा हुआ है, जो भी चीज़ें अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको बार बार टच करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, तो आपका स्क्रीन ऑफ नहीं रहेगा, हमेशा स्टे रहेगा। तो अगर आप ज़्यादा कुछ पढ़ते हैं या कुछ ज़्यादा देखते हैं, बार बार आपको परेशानी होती है, तो आप इसको इनेबल कर सकते हैं, पर ये चार्जिंग में ही काम करता है। उसके बाद जो नीचे आएंगे, जो मैं आपको जो काम काम के फीचर्स है वही बताने वाला हूँ। यहाँ पर लिखा है ऑटो अपडेट सिस्टम, आप दिख रहा होगा ऑटो अपडेट सिस्टम करके आपको यहाँ दिख रहा होगा एक्चुअली।
ये देख रहा होगा ऑटो अपडेट सिस्टम। अगर आप इसको इनेबल करेंगे ऑटो अपडेट सिस्टम का तो उससे होगा क्या, यहाँ नीचे लिखा हुआ है apply updates when the phone restart. अगर आपने इसको इनेबल कर देंगे तो आपके जितने भी मोबाइल में ऐप्स हैं तो ऑटो ऑटो अपडेट होया करेंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा, बैकग्राउंड में ही पूरी अपडेट होना चालू हो जाएंगी, जिससे आपको पता भी नहीं चलेगा। अगर आपको लेटेस्ट अपडेट मोबाइल ऐप रखने का अगर आप कुछ चाहते हैं या लेटेस्ट अपडेट आप कर, करते रहते हैं तो आपके लिए फीचर्स बहुत काम का है, आप इसको इनेबल कर सकते हैं, इससे कोई इशू नहीं आता। बस आप जब भी रिस्टार्ट करेंगे तो आपकी सारी ऐप्स अपडेट हो जाया करेंगी, तो आप इसको भी ऑन कर सकते हैं। जो उसके बाद जो नीचे ऑप्शन दिख रहा है डेमो मोड का, आप डेमो मोड पर क्लिक करेंगे। डेमो मोड पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे ऊपर की तरफ इनेबल डेमो मोड का ऑप्शन दिख रहा है। इनेबल डेमो मोड का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, ये दिख रहा है आपको। और ऊपर की तरफ आप मेरे मोबाइल की बैटरी देखिएगा कितनी दिख रही है, 44%। अब मैं जैसे ही इसको इनेबल करूँगा शो डेमो, तो आप देखेंगे मेरे मोबाइल की बैटरी कितनी हो गई है, अब 100% हो गई है, डेमो मोड पर चला गया है। ये आप देख सकते हैं 100 पे आ गई है। तो ये डेमो मोड सिर्फ फेक दिखाने के लिए होता है, या बोल सकते हैं डेमो मोड जो कि आपने देखा हो शोरूम से जो मोबाइल रखे रहते हैं ना, तो उसके हिसाब से होते जाता है। तो उसको आप यहाँ से बंद भी कर सकते हैं, ठीक है। ये एक सारी एक नॉर्मल सी चीज़ है, कोई ज़्यादा काम का चीज़ है नहीं। एक फीचर ये है lock screen when trust is lost, मतलब ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा जब आपके मोबाइल में कुछ ऐसा लगेगा कि अगर सिस्टम को कुछ ऐसा लगेगा कि अननेसेसरी या किसी ने ऐसा उठाया है, मान लो आपने नहीं चलाया, किसी अननोन पर्सन ने उठाया है, तो ये डेटा मोबाइल को पूरी तरह से लॉक कर देगा। और लॉक मतलब ओपन भी होगा तो भी मोबाइल को लॉक कर देगा, जिससे कि अगर उसको पासवर्ड नहीं पता जिसने उठाया है तो आपका डेटा वहाँ बच जाएगा। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। तो ये ज़्यादा काम का तो था नहीं, मतलब जो डेवलपर ऑप्शन होते हैं सिर्फ डेवलप के हिसाब के होते हैं, कुछ नॉर्मल यूज़ नहीं होते। बाकी यूजेस के जो मैंने आपको बता दिए, यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव, आपको दिख रहा होगा। अगर आप इसको ऑन कर देंगे तो उससे होगा क्या, इससे होगा ये, अगर मान लीजिए आपने वाईफाई से कनेक्टेड होकर नेट चला रहे हैं और आपने ये वाला ऑप्शन ऑन करके रखा है तो आपका नेट भी यहाँ पर एक्सेस करता रहेगा, मतलब आपका मोबाइल का डेटा भी चलेगा और वाईफाई का दोनों इकट्ठे वर्किंग करेगी। अगर आपको स्पीड का रहता है तो आप दोनों के थ्रू चला सकते हैं, कोई इशू नहीं रहेगा, आप दोनों से नेट अच्छा ही ईजीली चला सकते हैं। तो आपको सिंपली यहाँ से जाके इसको ऑन करना रहेगा। आप वाईफाई कनेक्टर होने के बाद भी चलता रहेगा, तो इससे फ़ायदा क्या होगा, आपकी नेट की स्पीड मिल जाएगी, आपको वाईफाई की स्पीड भी मिल रही होगी और मोबाइल डेटा की स्पीड भी मिल रही होगी। तो ये बहुत काम की चीज़ है, अगर आप ऑनलाइन कुछ डाउनलोड करते हैं तो आपके लिए बहुत काम की चीज़ है ये वाली मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव। तो आपको सिंपल इसको कर देना ऑन, तो ये ऑलवेज बैकग्राउंड में काम करता रहेगा, आपको दोबारा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसके अंदर, इसीलिए काम करना चालू कर देगा। उसके बाद जो काम का फीचर आने वाला है अगर आप कुछ यूट्यूब पे वीडियो वीडियो बनाते हैं वीडियो बनाते हैं या फिर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने का शौक़ है तो ये आपके लिए काम आने वाला है। शो आपको दिख रहा होगा शो टैप्स, आप जब भी टच करेंगे तो आप देखेंगे मेरा जो टच हो रहा है यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर आप देखेंगे मेरा टच कर रहा हूँ तो एक फिंगर या दिख रही है, आपको दिख रहा होगा। एक मिनट में आपको यहाँ से इनेबल करके दिखाऊँ, ये दिख रहा है आपको, एक डॉट टाइप का आपको दिख रहा होगा, ये देखिए ये दिख रहा है आपको, ये आपको दिख रहा होगा हल्का सा डॉट, तो ये आपकी लोकेशन बताएगा। आप देखेंगे आप कहीं भी टच करेंगे तो ये आपको स्क्रीन में दिखा रहा होगा। आप देखिएगा मेरा उंगली की वजह से आपको नहीं दिखा रहा है, तो पर एक्चुअली क्या है वो उंगली पर टच करने पर ही बताएगा। आप देखिए ये दिख रहा होगा आपको, अब दिख रहा है ना आपको, तो ये चीज़ वहाँ पर आपके लिए काम आएगी। अगर आप स्क्रीन रिकॉर्ड करते हैं तो बहुत अच्छी चीज़ है। उसके बाद जो काम की चीज़ आने वाली है, नीचे आएंगे आपको दिख रहा है विंडो एनिमेशन स्केल। आप यहाँ पर विंडो एनिमेशन का स्केल चेंज कर सकते हैं। वैसे वन एक्स पे रहता है बाय डिफ़ॉल्ट, आप चाहें यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा, एनिमेशन की स्पीड बढ़ गई। आप देखेंगे पहले वन पे था तो कितनी स्लो आ रहा था और मैंने फाइव एक्स कर दिया तो फाइव एक्स पे कितनी तेज़ आ रहा है। तो यहाँ पर आप टेन एक्स भी कर सकते हैं। तो ये देख रहे हैं आप, तो ये स्लो हो गया यहाँ पर फाइव एक्स, ये नीचे स्लो है, ऊपर की तरफ फास्ट है, पॉइंट फाइव एक्स है, तो पॉइंट फाइव एक्स में तुरंत ही वर्क करेगा, आप देखिएगा। और ये पॉइंट वन फाइव पे करेंगे तो यहाँ स्लो हो जाएगा। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट वन एक्स पे रहता है। अगर आपको एनिमेशन करने का शौक है तो आप यहाँ से इसको कर सकते हैं। तो ये ट्रांजेक्शन एनिमेशन है, ये ट्रांजेक्शन एनिमेशन भी आप इसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो ये कुछ ऐसे जो मैंने आपको बताए, और आगे जाके अब एक और बताने वाला हूँ आपको। नीचे आप पर आएंगे, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर फोर्स, आपको दिख रहा है फोर्स डार्क मोड। आप जैसे ही इसको इनेबल कर देंगे फोर्स डार्क मोड को, इससे होगा क्या, जितनी भी आपके मोबाइल्स में ऐप इंस्टॉल्ड है जो फुली डार्क मोड नहीं सपोर्ट करती, उसमें भी ये डार्क मोड कर देगा। अब ये कैसे, लाइक मान लो फेसबुक पे अभी डार्क मोड इनेबल नहीं आपने किया है या उस पर आया भी नहीं है, तो अगर आप फेसबुक पे जाएंगे तो वो भी आपको डार्क मोड पे ही दिखेगी। तो ये बहुत अच्छा फीचर है। अगर आपको डार्क मोड कराने चलाने का बहुत शौक है तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। जिस ऐप में डार्क मोड इनेबल भी नहीं है तो वहाँ पर भी आप इससे वर्क कर सकते हैं। तो कुछ ऐसे जो मैंने फीचर्स बताए दोस्तों जो कि मुझे बहुत मस्त लगे डेवलपर ऑप्शन के, तो आप मुझे बताइएगा दोस्तों, तो आपको डेवलपर ऑप्शन में कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा या कौन सा आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, तो आप कमेंट करके दोस्तों ज़रूर मुझे बताइएगा। तो thank you दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो दोस्तों पसंद आई है तो please like share and comment ज़रूर करें, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है Subscribe करना ना भूलें। तो thank you दोस्तों।